नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। Bihar में आज भी गरज के साथ बारिश होने के आसार है। बता दें कि लगातार पिछले दो दिनों से Bihar में बारिश हो रही है, जिससे कनकनी भी बढ़ती जा रही है। लेकिन इस सब के बीच अब दो दिन बाद नया साल आ रहा है, ऐसे में क्या है मौसम का मिजाज, किस तरह से एक जनवरी को ठंड के आसार मौसम विभाग की तरफ से जताए गए हैं, क्या कुछ चेतावनी दिया गया है, इस खबर से जुड़ी आपको सारी जानकारी देते हैं। और साथ ही आपको ये भी बताएंगे कि आज किन किन जिलों में बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है। बता दें कि राजधानी patna समेत प्रदेश के अधिकांश जिलों में बुधवार को बारिश हुई। औरंगाबाद से लेकर Bihar के कई ऐसे जिले हैं जहां पर बारिश हुई है। ऐसे में मौसम विभाग ने एक बार फिर से दो दिनों तक न्यूनतम तापमान में कोई खास बदलाव नहीं आएगा, इस तरह की जानकारी सामने आई है। इसके साथ ही इकतीस दिसंबर के बाद रात के तापमान में तीन से पाँच डिग्री की गिरावट और कुछ स्थानों पर हल्के से मध्यम स्तर के धुंध या कोहरा छाए रहने का पूर्व अनुमान है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने यह भी कहा है कि राजधानी में सबसे कम पाँच दशमलव शून्य मिलीमीटर तो औरंगाबाद में सर्वाधिक मिल बारिश दर्ज की गई है। इसके साथ ही इकतीस दिसंबर के बाद पारे में गिरावट आएगी, ठंड में भी वृद्धि होने जा रही है। इसके साथ ही मौसम विभाग ने ये भी बताया है कि चौदह से सोलह डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड दर्ज किया गया है, प्रदेश का ये न्यूनतम तापमान है। तो लगातार मौसम को लेकर जो अपडेट है वो मौसम विभाग की तरफ से जारी किए जा रहे हैं। लेकिन सबके बीच दो दिनों से लगातार Bihar के कई ऐसे जिले हैं जहां पे झमाझम बारिश हो रही है और सबके बीच मौसम विभाग ने ये भी साफ कर दिया है कि इकतीस दिसंबर की रात से ही ठंड में बढ़ोतरी होगी, पारे गिरने की जो संभावना है वो जताई गई है। तो लगातार शीतलहर का कहर Bihar में देखने को मिल रहा है। खासकर अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करें तो ग्रामीण क्षेत्रों में लोगों को कई तरह की परेशानी का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि सुबह के समय धुंध और कोहरा लोगों को सता रहा है, तो वहीं रात होते होते कपकपी वाली जो ठंड है वो लोगों को महसूस हो रही है। ऐसे में मौसम विभाग ने पहले ही ये अलर्ट जारी कर दिया था कि Bihar में तीस दिसंबर तक बारिश होने की जो संभावना है वो मौसम विभाग ने जताई थी। ऐसे में दो दिन से Bihar में बारिश हो रही है, तो वहीं अब इकतीस दिसंबर की रात से पारे में जो गिरावट है वो भी दर्ज की जाएगी। यानी कि अगर हम एक जनवरी को मौसम का मिजाज क्या रहेगा इसकी बात करें तो एक जनवरी के दिन ठंड और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी, ऐसी संभावना मौसम विभाग की तरफ से जारी की गई है। तो ये बेहद ज़रूरी है कि हम इस बिगड़ते हुए मौसम में सबसे पहले अपनी सेहत का ख्याल रखें, क्योंकि जिस तरह से मौसम में बदलाव होता जा रहा है इसका असर कहीं ना कहीं हमारी सेहत पर भी पड़ेगा और यही वजह है कि इस मौसम में हम अपने सेहत का, अपने स्वास्थ्य का खास के ख्याल रखें। तो गर्म कपड़े पहनिए, आग तापिए, तो इस तरह के बातें पहले ही मौसम विभाग ने बताई थी, लेकिन अब इकतीस दिसंबर के बाद से और उसकी रात से ही पारे में गिरावट दर्ज की जाएगी, जिससे ठंड में और भी ज़्यादा बढ़ोतरी होगी। और इसके साथ ही आज के लिए भी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है और ये बताया है कि कई ऐसे जिले हैं Bihar के जहां आज भी बारिश के आसार हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ज़्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News four Nation के साथ। नमस्कार।